नमस्कार स्वागते अपकान साथना नियूज में मैं पूलिके सक्सनापनों के साथ आई एक नज़र डालते हैं राजिस्थान की तमाम बड़ी ख़बरों के हो लेकिन आपको से पहले बता दो कि राज़दानी जैपुर के SMS अस्पताल में आज सुबह नर्सिंग कर्मचारी के साथ में एक म्रत व्यक्ति के परीजनों ने मारपीट की है साथ इसके बाद में कर्मचारियों ने कारे का बहिश्कार भी कर दिया है तो आई एक नज़र डालते हैं पूरी रिपोर्ट की ओड राज़दानी जैपुर के SMS अस्पताल के ट्रोमा सेंटर में नर्सिंग कर्मचारियों से हुई मारपीट के बाद में अस्पताल के तमाम नर्सिंग कर्मचारियों ने सोंबहर को कारे बहिश्कार कर दिया है मारपीट की घटना के बाद में अस्पताल में व्यवस्थाय चर्मरा गई और मरीजों को पर नर्सिंग कर्मचारियों से जवर्दस्त भैस हुई है। इसी बीच गुस्ताई युवकों ने नर्सिंग कर्मी मुनिराज के साथ मारपीड चुरू कर दी। लाद गुसों से मारपीड करते हुए वहां रखे समान, दवाईयां और वाड में गिरा दी। और दर्वाजे इनके काफी चोटे भी देखने को मिली हैं और यह गटना के बाद में आक्रोशेद नर्सिंग कर्मचारियों ने कारे का बरिशकार कर दिया। कि दो साथ अगार के पूरे हुए हैं और तीन साल बत चुनाव गी हैं तो सिकोंड से सब लोगों को परिष्टा, अनुभाव, नौजवान, पारगोलिक, सामाजे कुष्ची को रखते हुए, संफिलन बनाएं ताकि सक्ता और संज़न को कि हमारे साथी बनाएं, बलकर काम क कई शोची का ओवलिकार क फ्रकार में तो फविष्ची का शाली को नियुकर क में परिष्टारी வ fences कि वाड़ करना करने को परागोलिक्स की तूर नियुकर के मारे दखकनिपटे हिए हैं not इतन और सभशार्व घुवास हमारा 돼 जोने पड़ी भनेत करी है और साइंटिस्ट जुनों ने इदरे कम समय में एक्षिम को लाकर दन्ता की भी दूने का रहाम किया है वो राश्ची सर्पत्ति है उस्वाराश्टिकर नहीं करना चाहिए और इस बुरे दोर में हम सब को एक उड़ता से काम करना चाहिए लेके नि यह भी देखा है कि जब चुनाव है बिहार के वहां बोज़्दा पत्रन क्या चाहिए और वैक्षिन को पर आजनीत नहीं होने चाहिए सेडुलाई गाउं के पास में सवाई मादबुर की तरफ से आ रही तूड़ी से भरे ट्रक ततालवाई मादबुर की तरफ जा रही एक ट्रैलर की बीच में आमने सामने की बिढंद के कारण मौके पर कोहराम मच गया बिढंद इतनी जवरदस्त होने से टेलर का चालग ढ़ाई घंटे तक कैबिन में फसा रहा तथा जीवन और मौद से संगर्श भी करता रहा बिढंद की आवाज दूर दूर तक गुजने से वहां लोगों की भीड भी खटा हो गई थी और बिढंद का मंजर इतना ख़तरनाकता की देखने वाले दंग रह गए मामले की जानकारी में लिखते ही मौके पर पोलिस भल भी पहुचा और ग्रामीनों और पोलिस भल की मदद से रहा तैवं बचाओ कारे शुरू किया गया दाई गंटे चले रहात एवं बचाओ कारे के बाद ट्रेलर के कैबिन में फसे चालक को बाहर निकाला जा सकता है जीवित निकलने की स्थिति में लोगों ने रहात की उसकी साज भी ली है चालक के पैर में गंबीर चोटे आने के कारण एम्बुलेंस से राज किये समुधाई चिकित्सा के इंदर पहुचा आया गया जहांपर चिकित्सकों ने चालक तदा परिचालक को दौसा रैफर किया फुलिरा शेत्र में इस सर्दी के मौसम में भी पेजल और बिजली की अगोशित कटोटी को लेकर के आम जन को काफी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है आज फुलिरा विधायक निर्मल कुमावट भाचपा के पारशद और कारेकरताओं के साथ पेजल और विद्ध्व विबाद के काराले पहुचे हैं जहांपर अधिकारियों पर भेदबाव का आरोब भी लगाया गया इस पर विधायक निर्मल कुमावत ने अधिकारियों को जल्द समस्या सुधारने के निर्देश दिये साथ ही अगर समय रहते समस्यां का सुधार नहीं किया गया तो जन अंदुलन करने की चेतावनी भी दी गई है विधायक ने पताया कि सर्दी के मौसम में चार-पांच दिन से पेजल सप्लाई नहीं हो रहा है साथी बिजली की अगोशित कटोती भी हो रही है जिससे आमजन बुरी तरह से परिशान है जान सबस्केतर का दुर्भाग्या है कि भरी सर्दीयों में पिलेरा शहरी नहीं आज सामबर की भी न्यूज लगी है आप लोगों देखियों कि ब्रामीन एरिये में 5-5-7-7 दिन से पानी पीने का मिल रहा है में पिछली सरकार में डेली तो नहीं मिलता था मगर एक दिन छोड़के एक दिन सुचरू व्यवस्ता ची पुर्भागय से वर्तमान में एक टड़ साल में पूरी व्यवस्ता चर्मरा गाई गी और मजबुरान बारती जिंता बार्टी के पारस से लोगों शड़क पे निक दुर्बागे से जनता ने फिर भी जनादार कॉंग्रेस पार्टी को दिया, मगर फिर भी हम हमारा राजदर्म निवाएंगे, हम भी फक्स में है, हमारा फर्ज जनता की मुलबूस्टी दाउं के लिए अपनी आवाद उखाने का, इसी तरण में पानी क्यों लेकर है, अब हम पुरा अधुलन करने की तैयारी में नब्स टटोलने की नसिहत भी दी गई, PCC चीफ गोविंग सिंटोटास्र ने विधायकों से अभ्यान को सफल उनाने की अपील भी की है पूरे मारवाड में सोमवार को कोरे की परत चाय रही है, पूरे दिन के साथ कोरा कम हो गया, लेकिन वहीं ग्रामी उशेत्र में घना कोरा चाय रहा है हालकि न्यूंतम तापमान 2.5 डिगरी बढ़कर के 12.6 डिगरी तक पहुचने के बाद सर्दी से कुछ राहत अवश्य मिली है लेकिन सर्द हवा भी भी गलन पैदा कर रही है, कोरे के कारण सूरज की तपिश भी मध्यम पड़ गई बौसम विभात के नुसार अरब सागर की तरफ से बढ़ रही नमी से यहां कूरा चाह रहा और एक दो दिन में हलके बादल भी चा सकते हैं पूरवी राइस्तान से बने ऊपरी हवाओं के चक्रवार से अब सागर की तरफ अरब सागर की तरफ से नमी राइस्तान की तरफ बढ़ रही है। साथिसाथ ज्यादा असर पूर्वी राजिस्तान में पश्चिमी मध्यप्रदीश की तरफ होने से उन शेत्रों में बारिश्वय बूंदाबांदी की संभावना भी थी और यहां कम दबाव के शेत्र का असर कम होने से यहां केवल नम ही पहुंची है राजिस्तान में कोरोना वाइरस संक्रमन के 502 नए मामले रविवार को सामने आए हैं इससे अब तक राज्य में संक्रमितों की कुल संक्या 3,9,821 हो गई है वहीं राज्य में संक्रमन से 5 और लोगों की मौत हो गई जिससे राज्य में संक्रमन से कुल मरने वालों की संख्या 2710 तक पहुझ गई है अधिकारियों ने बताये कि रविवार शाम 6 बजे तक बीते 24 घंटे में राज्य में कोरोना वायरस संक्रमन से 5 और मौते हुई जिससे मरने वालों की संख्या अब बढ़ करके 2710 तक हो गई है राज्य में अब तक जैपुर में 504, जोदपुर में 291, अजवेर में 219, बिकानेर में 166, कोटा में 166, भरतपुर में 120, उदैपुर में 111, पाली में 109 और सीकर में 98 संक्रमिदों की मौत हो चुकी है प्रदीश में कौव की मौत का सिलसिला लगा तार जारी है रविवार को जैपुर समेट 4 जिलो में 135 कोवों ने दम तोड़ा है अब तक करीब 200 से जादा कोव की मौत भी हो चुकी है आशंका जदाई जा रहे हैं कि बवव फ्लू के कारण ये मौते हो रही है पिछले 24 गंडे के अंदर हनुमानगड में 88, 14 वार में 13, 12 में 12, जैपुर और जोदपुर में 77 वे पाली और भीकनेर में 44 कोवों की मौत होई है उधर पाशुपालन विभाग के निदेशक डॉक्टर विरेंद्र सिंग ने बताये कि इस्तिदी पर नज़ा रखने के लिए विभाग ने राजस्तर पर नियंतरन कख्ष स्थापित किया है इसका विभाग के सरसे 30 डिसंबर 2020 को समस्त जिला अधिकारियों स्वास्त विभाग वन विभाग एवं अनिस संबंदिव विभागों को त्वरित कारवाई और आपसी समन्वे के लिए निर्देशी का जारी की जा चुकी है राहिस्तान की तमाम बड़ी खबरों में बसेता ही देखते रहिए साधना न्यूस नवस्तुर्ण